Hi friends, welcome back my channel educational RK point. तो आप लोगों को बहुत को डाउट होगा, ऐसे मैं एक बात और बोल दूं आप लोगों को, good morning all of you. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए और घंटी वाले छोटे से बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए। अगर आप पुराने हैं तो ओनली लाइक है और शेयर करना है वही कर दीजिए। तो चलिए आपको आज मैं बताती हूँ कि बहुत लोगों को ये समस्या है कि fee structure क्या होगा, फ़ी कैसे कैसे पेमेंट करना है, कॉलेज अपग्रेड नहीं, अपग्रेड कैसे होगा, मेरे घर से कॉलेज बहुत दूर है, इन सारे सवालों का जवाब मैं दूंगी। दूसरी बात कि कॉलेज अपग्रेड कब होगा। तो चलिए अभी तक अगर आपको वो कॉलेज नहीं पसंद है जो मिला है, आप एक्सेप्ट एंड गो पर कर लीजिए। आपको अपग्रेड करने का ऑप्शन कब आएगा वो मैं आपको बताती हूँ। फिर अगर आप चाह रहे हैं कि हाँ अपग्रेडेशन ही मेरा एक रास्ता है, वैसे तो मैं अगर चाहूँगी अगर आप पॉसिबल हैं तो ले लीजिए। सबसे पहले अगर आप किसी कॉलेज में जाना चाहते हैं तो उसकी रेटिंग उसका गूगल पर ज़रूर देख लीजिए, यूट्यूब पर सर्च करिए कि वो कॉलेज कैसा है, कैसा कैसे उसमें क्या होता है, तो इन सब उसकी मतलब कि उसकी प्लेसमेंट रेट कैसी है। देखिए आपका प्लेसमेंट नहीं, किसी किसी अच्छे अच्छे कॉलेज में प्लेसमेंट भी हो जाता है। जैसे कि सुनने में आया था एक दो साल पहले कि पटना वुमेन्स कॉलेज में प्लेसमेंट हुआ था, बट गारंटी नहीं है कि प्लेसमेंट होगी कि नहीं। सबसे पहले दूसरी बात कि अगर आप एवल नहीं है तो सेकेंड ईयर से आप बीएड अगर कर लिए तो किसी एज ए स्कूल में आपके पास एक्सपीरियंस भी हो जाएगा, आप वहाँ पर जाकर पढ़ाना भी स्टार्ट कर दीजिएगा जब जब आपको समय मिले। वैसे तो आपकी क्लासेज रेगुलर रहेगी, लेकिन आपको जब जब समय मिले तो आप पढ़ा सकते हैं, ताकि उससे क्या होगा आपका एक एक्सपीरियंस बना रहेगा, आपको जॉब मिलने में ज़्यादा से ज़्यादा आसानी होगी। तो चलिए आपको अगर कॉलेज अपग्रेड करना चाहते हैं तो इसका क्या सॉल्यूशन है। तो पहले तो आप एक्सेप्ट एंड गो पर क्लिक करेंगे। दूसरा बात कि एडमिशन जब स्लिप आएगा आपके, उसके नीचे आपको यूनिवर्सिटी लिखा रहेगा, वहाँ से आप जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाएंगे उस यूनिवर्सिटी में। मैंने कहा था कि पार्टिसिपेटिंग यूनिवर्सिटी, वो मैंने आपको लिस्ट भी कितनी बार दिखा चुकी हूँ, नहीं तो एल एन एम यू की वेबसाइट पर भी आप जाकर लिस्ट को देख सकते हैं। वहाँ से जाकर आप क्या कीजिएगा, अपने डॉक्यूमेंट को वेरिफिकेशन। लेकिन अभी तक ये यहाँ पे एल एन एम यू ने ये क्लियर नहीं किया है कि हाँ अपग्रेड वो यूनिवर्सिटी करेगा या एल एन एम यू खुद करेगा या आपके पास कोई ऑप्शन आएगा। तो इसके लिए आपको वेट के हो सके तो आपका जो कॉलेज अलॉट हुआ है वहाँ भी जाकर हो सकता है, या यूनिवर्सिटी में हो सकता है, या एल एन एम यू के वेबसाइट पर कोई नोटिस। तो नोटिस आने तक आपको वेट करना पड़ेगा। तब तक आपको जो कॉलेज मिला है वहाँ पर जाकर एक बार देख लीजिए क्या है क्या है। अगर आप बहुत ही ज़्यादा अनेबल है तो आप एक काम कीजिए, सेकेंड काउंसलिंग का वेट कीजिए। और गारंटी नहीं है क्योंकि बहुत बच्चे ऐसे भी हैं जिनको कॉलेज ने 97 मार्क्स है, 101 मार्क्स है, 102, 100 मार्क्स है, इन सबको कोई कॉलेज अलॉट नहीं हुआ, तो वो लोग भी इंतजार में है कोई तो कॉलेज मिल जाए।
तो देख लीजिए, अगर आप कॉलेज छोड़ेंगे तो क्या पता कहीं आपको आपका मन पसंदीदा कॉलेज मिल जाए आगे जाकर या नहीं भी मिले, कोई गारंटी उसकी नहीं है। अगर और भी कोई डाउट है, हाँ अपग्रेड का एक बहुत बड़ा मसला था, तो ये अभी तक वेरीफाई नहीं हुआ है कि ये कहाँ होगा अपग्रेड, या तो यूनिवर्सिटी करेगा नहीं तो एल एन एम यू के अपने वेबसाइट पे भी करेगा। तो ये अभी तक कुछ भी क्लियर नहीं है। जैसे ही क्लियर कोई इन्फॉर्मेशन मिलता है मैं आपको ज़रूर अपडेट कर दूंगी। तो चलिए इसके लिए मैं आपसे अभी विदा लेती हूँ। I hope कि आपको ये सेशन पसंद आया। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए।